अगर कोई वॉर के ऊपर कोई मूवी बनाता है जो एक्चुअल में वॉर हुआ था, तो मेरे अकॉर्डिंग भाई साहब उनको रिसर्च कर लेनी चाहिए। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा nineteen sixty two war on the hills एक वेब सीरीज के बारे में जिसे Hotstar पर रिलीज किया गया। टोटल इसके अंदर दस एपिसोड हैं और ये तकरीबन सात घंटे लंबी एक सीरीज है। मतलब सात घंटे लग जाते हैं इसको देखने में, देखने में नहीं इसको झेलने में, इतनी ज्यादा इंटॉलरेबल सीरीज है। इस सीरीज की कहानी प्रेरित है एक सौ पच्चीस जवानों से जिन्होंने तीन हजार चाइनीज सैनिकों को रोका था नाइनटीन सिक्सटी टू जब वॉर हुआ था भारत और चीन के बीच में। लेकिन ये पूर्ण रूप से उसके ऊपर आधारित नहीं है, इन्होंने नाम चेंज कर दिए हैं और बस थोड़ा सा ये कॉन्सेप्ट लिया है कि हाँ एक सौ पच्चीस सिपाही थे और तीन हज़ार जो वो थे चाइनीज सैनिक थे, बस ये वाला कॉन्सेप्ट इन्होंने लिया है। बाकी जो ये हिंदी एंटरटेनमेंट का जिन्होंने ठेका उठा रखा है ना, इनके अकॉर्डिंग इनको लगता है कि जब तक अगर किसी सीरीज या किसी मूवी में वो लव का ट्रायंगल जो भी है ये जब तक नहीं घुसेड़ेंगे वो मूवी या सीरीज अच्छी नहीं बनेगी। इसके नाम में भले ही nineteen sixty two war on the hills हो, लेकिन इसके अंदर जो वॉर या वॉर से रिलेटेड कुछ एक जो सीन है, मैं कहूंगा कि पूरी इस सात घंटे में आपको पंद्रह केवल पंद्रह परसेंट ही वो चीजें देखने को मिलेंगी वॉर या वॉर से रिलेटेड, बाकी पचासी परसेंट इनकी घटिया सोच और दकियानुसी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल, दो सिपाही होते हैं, वो एक लड़की से प्यार करते हैं और अब ये किस, कौन किसको पसंद करेगा, मतलब वो लड़की वो किसको पसंद करेगी, फिर एक और चौथा और इसमें आ जाता है। तो ये बकवासी चीजें इन्होंने दिखाई हैं और सच में मुझे लगता है कि इसके मेकर्स को सीखना चाहिए कि कैसे एक वॉर रिलेटेड मूवी बनाई जाती है, यार उसके इमोशन कैसे अब हमारे सामने रिप्रेजेंट किए जाते हैं, इसके मेकर्स को सीखना चाहिए। ये दो हज़ार इक्कीस में हम इतनी घटिया स्क्रीन प्ले, इतना घटिया डायरेक्शन, इतनी घटिया परफॉर्मेंस, इतना घटिया वी एफ एक्स देख रहे हैं। मैं जानता हूं कि यार उन्होंने सात घंटे इसलिए ले लिए इस सीरीज में ताकि हम हर एक सोल्जर से कनेक्ट हो पाए। उन्होंने दिखाई है उनकी स्टोरी, लेकिन इतनी बकवास तरीके से उन्होंने रिप्रेजेंट किया है, मतलब उनसे कनेक्ट होना तो बहुत दूर की बात है, भाई साहब सर में दर्द हो जाता है। और ऐसा नहीं है कि वो कनेक्ट नहीं कर सकते, बेशक कर सकते हैं, उनके पास सात घंटे थे। मैं एक उदाहरण देता हूं, बॉर्डर मूवी अगर आप वो देखते हो, तीन घंटे लंबी मूवी है, उस मूवी के अंदर उन्होंने अच्छे से हमें हर सिपाही के साथ कनेक्ट किया, हर सोल्जर के साथ अच्छे से कनेक्ट किया, उसकी स्टोरी बताई है। और जब भी वॉर हुई वहां पर और जब भी उन्होंने देश के लिए बलिदान दिया, उससे हम कनेक्ट होकर मतलब इमोशनली कनेक्ट होते हैं। वहां पर उनकी जो फाइट से रिलेटेड इमोशन वो दिखाए गए, वॉर से रिलेटेड इमोशन वो दिखाए गए। लेकिन इस सीरीज में सात घंटे लगा दिए इसके मेकर्स ने। अबे समझदार लोग हो, थोड़ा बहुत तो दिमाग यूज कर लेते कि मतलब तुम सात सात घंटे यूज कर रहे हो, मतलब बिल्कुल वेस्ट कर दिया, वेस्ट ऑफ मनी इनकी तरफ से और वेस्ट ऑफ टाइम हमारी तरफ से। और एक एडवाइस देता हूँ भाई साहब, एक रिसर्च नाम की चीज होती है, उसके ऊपर मेहनत लगती है, कर लिया करो उसको रिसर्च की हाँ भी क्या हुआ था, कैसे इमोशन डेवलप किए जाते हैं, सब कुछ चीजें वहां किया करो, तब जाके चीजों को वो रिलेटेड जो एक्चुअल में हुई हैं उनसे लोगों के सेंटिमेंट जुड़े होते हैं, तो उनका ध्यान रखा करो। और जो इन्होंने सोल्जर दिखाए हैं, क्या बकवास थे यार वो, क्या है वो, सच में क्या है वो, मतलब उनके फेस देखो यार, जैसे मतलब डल एकदम बिल्कुल, उनको कोई मतलब नहीं क्या हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा।
एकदम उदास से चेहरे, वो क्या परफॉर्मेंस है यार। हरियाणा राज्य में एक भिवानी जिला है जहां पर एक गांव है, इस गांव में हर एक घर से हर एक इंसान, हर एक बच्चा जो है वहां सिपाही है। लेकिन ये दिखाया है इन्होंने इस मूवी, इस सीरीज के अंदर, लेकिन जो एक टच होता है, हरियाणवी टच होता है, उनकी लैंग्वेज जो होती है, उनका कल्चर जो होता है, वो बिल्कुल भी इस सीरीज के अंदर नहीं था। कौन से कहां से चक्के लेके आए हो यार उन लोगों को, मुझे नहीं पता कि जो इसमें जो एक्टर्स थे उन्होंने जो परफॉर्म किया वो पता नहीं क्या खा लिया था, क्या पी लिया था, जो इतनी घटिया, इतनी बकवास जो परफॉर्मेंस कर रहे थे। सोल्जर्स को कभी देखा इन्होंने? देखना चाहिए, उनसे मिलना चाहिए, बात करना चाहिए यार। एक फेस पे चमक होती है, फुर्ती होती है उनके अंदर, तुम्हारी तरह से मुंह लटकाए हुए नहीं घूमते वो लोग। डिस्गस्टिंग सीरीज है। चाहे चीन के जो सैनिक है उनको पता नहीं उन्होंने एक अलग ही वे में रिप्रेजेंट किया है। अबे सटक गई है क्या तुम लोगों की, तुम क्या दिखा रहे हो, थोड़ा बहुत तो ख्याल कर लो यार। उनसे तुम लोग हिंदी बुलवा रहे हो, अबे उनसे ओरिजिनल लैंग्वेज बुला बुलवा लो, नीचे सबटाइटल लिख लो, कम से कम ओरिजिनल फील तो आ जाएगी कि हाँ सच में तुम लोगों ने यहाँ पर मेहनत की है। मैं वॉर के अलावा बाकी जो दकियानूसी चीजें दिखाई गई, जैसे मैंने अभी बताया वो लव ट्रायंगल वाली जो बकवासी चीज इन्होंने दिखाई, अरे उस जो लड़की जो उसके अंदर लव ट्रायंगल में जो लड़की थी, भाई साहब उसको झेलना इतना सरदर्द है यार उसको देखना यार। ना कोई डायलॉग है, ना कोई ढंग के वी एफ एक्स है। दो हज़ार इक्कीस में वी एफ एक्स देखो इन लोगों को, इतने घटिया वी एफ एक्स, इतने वाहियात वी एफ एक्स, देखते वक्त इतनी चीप फीलिंग आ रही थी यार। इसको देखने मुझे पांच दिन लग गए, सात घंटे की सीरीज को देखने मुझे पांच दिन लग गए। ऐसे थोड़ा ना देखी गई यार, हर मतलब कुछ देर बाद अपनी आंखों को सैनिटाइज करना पड़ रहा था, इतना असहनीय चीज है ये। और जब भी इस सीरीज के अंदर कोई सोल्जर जो शहीद होता तो भाई साहब तुम बैकग्राउंड में कौन सा साउंड बजा रहे हो, कौन सा म्यूजिक प्ले कर रहे हो, कोई रेलेवेंट है उस चीज का? इस सीरीज का स्क्रीन प्ले घटिया, परफॉर्मेंस घटिया, डायरेक्शन तो भाई साहब हद से ज्यादा घटिया। Everything in this movie is घटिया। मेरी तरफ से इस सीरीज को मैं देना चाहूंगा zero out of ten star. और मैं किसी को भी रिकमेंडेड नहीं करता कि भाई साहब तुम ऐसी घटिया सीरीज जाकर देखो जो मतलब बिल्कुल भी रियलिटी से परे है। इन्होंने अपनी बकवास सी चीजें दिखाई हैं, वही लव ट्रायंगल वाली चीजें इन्होंने दिखाई हैं। अगर इतना ही शौक था तो अलग से बना लेते यार, पूरे दो घंटे की इन्होंने जो देखा जाए तो सात घंटे में अलग करो वो लव ट्रायंगल वाला कॉन्सेप्ट, तो दो घंटे अलग निकल सकते हैं, तो अलग से वो बना लेते। इतना ही शौक था तुमको वो बकवास सी चीज दिखाने का। और अगर किसी ने ये सीरीज देख रखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। तो मैं जैसा कि मैं तो किसी को रिकमेंडेड करने वाला हूं नहीं यार इतनी बकवास चीज के लिए। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।